हलो वेलकम टू मैं चैनल हैली चस्का आज हम वेजटेवल कड़ी बनाने जा रहे हैं जो की बहुत यल्दी तयार चट पर तयार हो जाती है इंस्टेंट वेजटेवल कड़ी इसके लिए हमने लिये हैं वेजटेवल इसमें हमने कॉलिफर वर कैरेट और मटर का यूज़ किया आपके बास जो भी वेजटेवल एवलेवलो वो आप ले सकते हैं हम थोड़े सा करी पत्ता हरा दनिया हरी मिर्स मस्टर्ड ओइल यह हमने बेशन को पहले से ही रोस्ट कर लिया है ताकि कड़ी जल्दी तयार हो जाए और यह हमने दही को चाज को अच्छी तरह से तयार करके रखा हुआ है अब हम कड़ी तयार करेंगे अब हम जल्दी कड़ी तयार करने के लिए यह हमने यह वेजेटेवल काट कर रखी ती इसको हम चौपर में टालकर छुटा-छुटा चौप कर लेंगे देखे इस तरह से सभी वेजेटेवल्स को हमने चौप कर लिया जो की फटा-फट तयार हो जाएगी कड़ी अब हमने एक कड़ाई को अच्छी तरह से गरम होने कली रख दिया है और हम इसमें लगवग 2 टेविल स्पून हमने छुटा वाला ओइल डाला इसको अच्छी से गरम कर लेंगे यह हल्दी कड़ी है इसमें ओइल का वी यूज हम कम कर रहे हैं देखे आप यह ओएल गरम हो गया लगवग इसमें हम थोड़ी सी यह हमने मैथी दाना डाला थोड़ा सा वन टेविल स्पून जीरा थोटी हाफ टेविल स्पून हींग इन सब को अच्छी तरह से रोस्ट होने के बाद इसमें हम थोड़ा सा करी पत्ता यह डालेंगे साथ ही हमने यह चाज तयार के था इसी में ही हम थोड़ी सी वन टेविल स्पून हल्दी पावडर और थोड़ी सी मिर्च पावडर यह हम इसी में हम निक्स कर लेंगे चछे से चाज में ही और साथ ही इसी में हम यह जो हमने रोस्टेड बेशन तेयर किया था यह इसको भी इसमें mix कर लेंगे इस तरह से इसको भी अच्छे से mix करेंगे, इसमें लागा कड़िया पदली या गाड़ी जैसा आप चाहें उसकी according या बेशन को इसमें mix कर लें अब देखे ये अच्छी से रोस्ट हो गए हैं अब हमने जो सब्जी सारी वेजिटेबिस चॉप की थी वो इसमें डाल गई है यह आप कम या जादा अपने टेस्ट चन का सब्ली अच्छी से इसमें को भीष्ट कर लेंगे ताट चीज में हम थोड़ा साथ रेड चिली पाउडर फूर इसे हल्डी पाउडर इसमें को डाल जाएंगे कि बहुत जादा हैल्डी और क्विक बहुत जल्दी बनने वाली कड़िए और यह हमने जो चाच में वोस्टेट बेसन थोड़ा हल्दी पाउडर मिल्च पाउडर डाल कर तयार किया था वो सब इसमें डाल रहेंगे देखिए इतनी अच्छी कलरफुल बहुत जादा कड़िया बहुत जल्दी बनकर तयार रहते है इस तरह से इसमें बोईल आने देंगे अब इसको इस तरह से अच्छी सी आप हाई फ्लेम पर भी इसको बना सकते हैं इस तरह से जब तक इसमें एक अच्छा सा वाइल ना जाये आप थोड़ी दे इसको इस तरह से चलाते रहें और इसको आप कुकर में भी बहुत इजीली बहुत जल्डी तयार कर सकते हैं इसमें आउयल का भी यूज कम होता है पकोड़ी का भी नी बनाने आपको हैल्डी जो ही सीजनर वेजटेबल से उससे डाल कर आप तयार कर सकते हैं एक अच्छा सा वाइल आने पर आप इसमें नमक डाल दें अपने टेस्ट के उनसार कड़ी बनकर विकुल तयार है बहुत अच्छा है इसमें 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 अपने थोड़ा नमक हमने पहले डाला था नमक अपने टेस्ट के उनसार कमया जादा कर लें थोड़ा नमक और डालेंगे कड़ी लगवा बनकर पुलकुल तयार है अब हम इसको सर्फ करेंगे यह देखें कड़ी बनकर तयार है कड़ी को अच्छे से फुल फ्लेम पर बड़े फ्लेम पर रग दें पता पत कड़ी बनकर तयार हो जाती है हमने इसमें यह थोड़ी सी राइते वाली बूंदी भी एड़ किया है यह आप ऑप्टिनल है आप इसमें सेब भी डाल सकते हैं यह देखें अब देखें यह कड़ी बनकर विकुल तयार है अब हम इसमें यह तड़का डालेंगे साथ ही थोड़ी सी हरा धनिया थोड़ा सा हरा धनिया यह देखें इस्टेंट वेजिटेबल कड़ी बनकर विकुल तयार है जोकी बहुत यादा हैल दी भी है अगर आपको हमारी इस्टेंट वेजिटेबल कड़ी पसंदाई हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब जरू करें सब्सक्राइब करना ना भूलें थेंक यू